तो वंदे मातरम वंदे मातरम। कल ट्विटर कैंपेन, महा ट्विटर कैंपेन है। ALP वाले बच्चे हो या ग्रुप डी वाले हो, टेक्नीशियन हो, एनटीपीसी वाले हो, सभी बच्चे मिलकर, आरपीएफ वाले बच्चे हो, सभी मिलकर ट्विटर ट्विटर कैंपेन को सफल बनाना है और सभी लोग मिलकर सपोर्ट करना है ताकि हमारी आवाज़ देश के प्रधानमंत्री के पास पहुँचे, देश के ए, क्या कहते हैं मंत्री के पास पहुँचे और रेल मंत्री के पास भी पहुँचे। और सभी लोग कल आखिरी दिन है ट्विटर कैंपेन का, 25 जनवरी 2024 का ये आखिरी ट्विटर कैंपेन होगा। और अगर सरकार इस बात को नहीं सुनती है तो हम लोग फिजिकल प्रोटेस्ट करेंगे। किसी प्रकार की हिंसात्मक चीज़ का सरकारी संस्थाओं को क्षति नहीं पहुंचाना है और हिंसात्मक रूप से हम लोग राजनीति करेंगे आंदोलन और किसी प्रकार का इसमें क्षति नहीं होनी चाहिए सरकारी संस्था पर। और हम लोग अपनी मांग को देश के पास रखेंगे। अगर ट्विटर कैंपेन से सुन जाते हैं तो सुन जाते हैं, नहीं सुनते हैं तो हम लोग फिजिकल आंदोलन करेंगे और सरकार को हमारी मांग को पूरी करनी पड़ेगी। इसके लिए हमें जो करना पड़ेगा, चाहे मरने के लिए तैयार है, लेकिन हम अपने अधिकार को लेंगे, क्योंकि यह सरकार तानाशाही सरकार है, इसमें कहीं संदेह नहीं है। ये सरकार सिर्फ और सिर्फ तानाशाही है और जुमलेबाज सरकार है और इनको युवा से कोई मतलब नहीं है। इनको राजनीति करनी है, वोट की राजनीति करनी है, कैसे 2024 में सत्ता में आना है इसकी काम करते हैं लोग। सिर्फ और सिर्फ युवाओं को ठगते हैं। देश के प्रधानमंत्री ही बोले थे कि दो करोड़ रोजगार देंगे, कहाँ गए वो वादाएं? दो करोड़ रोजगार तो दीजिए सब महोदय, एक करोड़ ही तो दीजिए प्रत्येक साल, यानी छः साल में छः करोड़ रोजगार हुई, आप छः लाख ही निकाल के दिखा दीजिए। और रेलवे में तीन लाख सीट खाली है, अगर आप इतनी ही ईमानदार व्यक्ति है तो तीन लाख की वैकेंसी बहाली जल्द से जल्द निकाल दीजिए। ALP के साथ टेक्नीशियन की भी आनी चाहिए। और आप कमाने के जरिया समझते हैं, देश के युवाओं को अब बर्बाद कर रहे हैं। देश में अगर मान लेते हैं पढ़ लिख के कुछ नहीं होगा युवाओं तो क्या करेगा, बंदूक उठाएगा। और बंदूक जब उठा लेता है तो माँ समझ रहे हैं कि उनका भविष्य चौपट है और सोचता है वो यूं ही पढ़ लिख के भी चौपट हो सकता है, तो क्यों नहीं बंदूक उठा ले। क्राइम का रेट बढ़ता है, तब कहते हैं क्राइम हो रहा है। आप युवाओं के बारे में सोचिए और देश के युवा आपसे मांग रहे हैं रोजगार, अपना अधिकार मांग रहे हैं। और आप तानाशाही जो अंग्रेज वाला रवैया है वो ख़त्म कीजिए, समाप्त कीजिए, क्योंकि अंग्रेज़ का भी एक समय था, एक दौर था जो तानाशाही करके चले गए देश से। उसी तरह आपको भी गद्दी से उठा फेंकेंगे युवा। इसीलिए देश के आदरणीय प्रधानमंत्री आप सोचिए ठंडा दिमाग से और देश के युवाओं के बारे में 26 जनवरी को कम से कम जो है लाल किला से आह्वान कर दीजिए कि रेलवे में नौकरी तीन लाख बहाली कर दिया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम। पुनः आप सरकार बनिए, सरकार में आइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आप सरकार में आइए, आप अच्छा काम कर रहे हैं, सही बात है, लेकिन युवाओं के बारे में भी सोचिए। धन्यवाद।